हेलो बच्चो वेलकम तो आई यूट्यूब चानल तो हमने लास्ट वीडियो में प्राक्टिस सेट 38 का सेकंड क्वेशन किया था अगर आपने वो वीडियो देखा होगा अगर आपने नहीं देखा तो एक बार अच्छे से देखिए वो वीडियो में मैंने सिर्फ inverse proportion का concept बहुत डीटेल में explain किया है example के साथ फिर second question solve करके उसको implement किया है ठीक है अब इस lecture में हम first, third और fourth question solve करके practice set 38 खतम करेंगे चलो शुरू करते हैं practice set 38 का first problem है five workers take 12 days to weed a field weed a field मतलब जो farm पे घास उग जाता है न वो घास को निकालने को बोलते हैं weed weed a field मतलब उसको निकाल देना ठीक है तो पांच workers है तो उनको 12 दिन लग रहे हैं काम करने को how many days would six workers take मतलब एक worker बढ़ा दिया तो कितना time लगेगा ठीक है तो हमको पूछा है how many days would six workers take एक और question पूछा है वो बाद में tackle करेंगे पहले how many days would six workers take तो हम लोग assume कर लेते हैं let six workers take x days assume कर लिया ठीक है अब table बनाओ जैसा direct proportion में बनाते थे वैसा यहां पे भी table बनाएंगे अब इसमें क्या लिखेंगे पहले हम लिखेंगे number of days और दूसरा क्या है number of workers ठीक है तो देखो information क्या दिया है five workers को बारा दिन लगते हैं तो worker के जगे पे लिख दूँगा five and then days के जगे पे लिख दूँगा twelve ठीक है next क्या दिया है next बोला है how many days would six workers take तो हमने लिए six workers take x days number of workers six तो workers के जगे पे आ जाएगा six and number of days days के जगे पे क्या आ जाएगा x ठीक है अब मुझे बताओ अगर आप लोग कुछ friends मिलके काम कर रहे हैं एक room safe कर रहे हैं ठीक है तो अगर तीन लोग काम कर रहे हैं तो आपको दो दिन पूरे लगते हैं अगर पांच लोग मिलेंगे अब लोग five friends आ जाएंगे तो काम जल्दी होगा न ठीक है तो अगर number of workers बढ़ेंगे तो काम जल्दी खतम होगा मतलब number of days कम लगेंगे अगर काम जल्दी खतम होगा तो यह जो number of days है वो कम होते जाएंगे मतलब workers बढ़े तो number of days कम होए दोनों opposite direction मे जा रहें न उसका मतलब कौन सा proportion inverse proportion तो मैं क्या लिखूंगा the number of days and workers are in inverse proportion और वो लोग अगर inverse proportion में हैं तो हमें क्या पता है हमें पता है कि इन दोनों का product is equal to इन दोनों का product अभी सीखाता न तो क्या आ जाएगा मैं बोल सकता हूँ 12 into 5 will be equal to x into 6 correct अब मुझे x की value चीए तो x को यहीं पर रहने दो यह 6 को यहाँ पर लेके जाओ अब यह 6 यहाँ पर multiply हो रहा है तो वहाँ जाके क्या होगा divide होगा तो क्या आ जाएगा next step next step आ जाएगा therefore 12 into 5 equal to x अब यह जो into 6 था ना यहाँ पर उसको मैं इस तरफ नीचे लेके आया ठीक है अब इसको solve करो क्या आएगा 6 ones are 6 twos are उपर क्या बचा 2 into 5 which is nothing but 10 तो मुझे x की value क्या आ गई 10 अब तो x की value आ गई तो एक answer मिल गया एक answer क्या आया 6 workers will take 10 days तो एक answer हमको मिल गया अब उसने एक और question पूचा है क्या पूचा है how many would 15 take मतलब क्या है first question पूचा था how many days would 6 workers take तो हमने निकाला 6 workers will take 10 days उसके बाद पूचा है how many would 15 take how many days would 15 workers take तो इसको कैसे solve करेंगे अब इसमें पूचा है 15 workers को कितना time लगेगा हम assume करते हैं let 15 workers take x use कर लिया आप लिखेंगे y days तो यही table में मैं आगे बढ़ा दू suppose तो number of days अगर y हो जाते हैं कितने workers है 15 workers यह वाला table देखो ऐसे ही बढ़ा है 15 workers को y days लगते हैं तो देखो number of days के जगे पे y आ गया and number of workers के जगे पे 15 आ गया 15 workers थे न ठीक है तो अब यह तो same question में inverse proportion है तो मुझे क्या पता है मैं लिख सकता हूँ therefore अभी देखो इसके साथ इसको लिखो क्यों क्योंकि अगर इसके साथ इसको लिख दिया तो x भी unknown है y भी unknown है actually x हमने निकाल लिया है बट यहाँ पे table में नहीं लिखा है तो इसके साथ यह वाला product और यह वाला product भी same ही आएगा because inverse proportion है तो मैं क्या लिख सकता हूँ 12 into 5 is equal to y into 15 है ना inverse proportion का property है अब मुझे y की value जी है तो y को अकेला रख दो वहाँ पे तो left side में क्या आ जाएगा 12 into 5 जब यह 15 को मैं इधर लेकिया हूँगा तो वो नीचे आएगा क्योंकि उधर multiply हो रहा है तो यहां के divide होगा is equal to y ठीक है अब इसको cancel करो 5 ones are 5 threes are 12 correct अब 3 भी तो जाता है 3 ones are 3 fours are 12 तो left side में सिफ 4 बचा देखो 4 into 1 मतलब 4 तो मैं लिख सकता हूँ 4 is equal to y ठीक है अब y क्या था y was the number of days required by 15 workers तो हमको दोनों answer मिल गए कि अगर 6 workers हैं तो उनको x days मतलब 10 days लगेंगे अगर 15 workers हैं तो उनको y days लगेंगे मतलब 4 days आया समझ में यह एक ही question में actually 2 सवाल पूछ लिए नहीं इसलिए थोड़ा complicated लग रहा है यहां तक आपने किया था तो बहुत ही simple लग रहा था न यह actually second question पूछा है ठीक है अलग से तो जाधा tension मतलब बहुत ही simple है यह सीधा पता चला inverse proportion है inverse proportion मतलब product constant product में से हमने value निकाल दिया ठीक है अभी इसका final answer लिख लेते हैं क्या आएगा final answer final answer आएगा six workers would take 10 days and 15 workers मतलब और बढ़ा दिये है workers would take how many days y की value क्या है 4 days यही था ना 15 workers takes y days y का value क्या है 4 इसलिए 15 workers would take 4 days हो गया आया समझ में चलो next question करते है third question है Mary cycles at six kilometer per hour how long will she take to reach her aunt's house which is 12 kilometer away मतलब Mary cycle लेके उसके auntie के घर पे जा रही है and वो six kilometer per hour की speed से जा रही है ठीक है तो पूछा है कि उसको कितना time लगेगा 12 kilometer अगर उसकी auntie का घर दूर है तो कितना time लगेगा ये तो बहुत जिंपल है distance is equal to speed into time वाला formula यूज कर लेंगे if she cycles at a speed of four kilometer per hour how long would she take अभी ये proportion का question ठीक है चलो solve करते हैं चलो सबसे पहले लिखेंगे speed is equal to कितना है speed six kilometer per hour and distance कितना है distance है 12 kilometer तो time का formula क्या है time का formula है distance upon speed है ना तो ये मैं सीधा use कर सकता हूँ क्या लिख सकता हूँ यहाँ पर time के जगे पर देखो distance upon speed distance कितना है 12 speed कितना है speed है six kilometer per hour इसको solve करो solve कर कहगा six one's are six two's are तो मुझे answer आगया two hours ठीक है अब ये time कौन सा time है ये time है जब cycle कौन से speed से six kilometers per hour तो आप यहाँ पर लिख सकते है time when cycle travels at six kilometers per hour ठीक है अब क्या पूछा है अब पूछा है if she cycles at a speed of four kilometers per hour how long would she take के लिए अब table बना लेते हैं ठीक है कैसे आएगा table देखो इसमें हम लिखेंगे पहले आजाएगा speed फिर आजाएगा time ठीक है तो पहले case में क्या था she was traveling at six kilometer per hour तो speed में लिख देंगे six फिर उसमें time क्या आया था time आया था two hours हमने calculate क्या था तो यह हो गया अब next case में पूछा है if she cycles at a speed of four kilometer per hour मतलब speed दिया हुआ है four how long would she take तो हम वो how long को ले लेते हैं x ठीक है तो इसके पहले लिख देंगे let it take x hours to reach with speed of four kilometers per hour अब मुझे बताओ जब speed six से four होगा ठीक है वो पहले six की speed पे जा रहती तो उसको दो गंटे लग रहे थे जब वो four की speed से जाएगी तो उसको कितने गंटे लगेंगे जादा लगेंगे और कम लगेंगे उसको जादा लगेंगे ना क्योंकि बढ़ रही है उल्टा ब्येव कर रहा है ना मतलब यह कौन से प्रोपोर्शन में है यह है इन्वर्स प्रोपोर्शन में तो मैं लिख सकता हूँ therefore the speed of the cycle and the time it takes to reach रांट्स हाउज आर इन इन्वर्स प्रोपोर्शन और अगर इन्वर्स प्रोपोर्शन में तो हमको क्या पता है इन्वर्स प्रोपोर्शन में प्रोडक्ट कॉंस्टेंट होता है तो मैं बोल सकता हूँ therefore 6 इन्टो 2 is equal to 4 इन्टो X अब मुझे X की value निकालनी है तो यह जो 4 है उसको यहां नहीं चले जाओ तो क्या आ जाएगा therefore 6 इन्टो 2 upon 4 is equal to X क्या आ जाएगा यहां पर 2 2s आ, 2 1s आ फिर 2 1s आ, 2 3s क्या बजा left side में 3 इन्टो 1 therefore X की value क्या आ गई X की value आ गई 3 correct तो अब यह 3 value आ गई मतलब उसको अगर 4 km पर R से जाना है तो उसको 3 hours लगेंगे यह हो गया हमारा second answer तो final answer कैसे लिखेंगे final answer लिखेंगे Mary will take पहला answer था 2 hours, right क्या स्पीड पर 6 km पर आ मेरी विल टेक 2 hours to reach at speed of 6 km पर आर and बाद में कितने आर्ज लग रहे थे उसको? 3 तो आ जाएगा and 3 hours at the speed of क्या स्पीड पर था यह? यह था 4 के स्पीड पर 4 km पर आर हो गया आया समझ में? देखो यह question में न start में एक अलग type का question पूछा था distance दिया था और time नहीं दिया था तो हमने speed और distance का जो formula आता है time is equal to distance upon speed वो यूज करके time निकाल लिया फिरो time यह table में यूज करके second question का answer निकाल लिया आपको यह तो आप screenshot ले सकते हो या pause करके देख लो एक बार चलो next question करते है fourth question है the stock of grain in a government warehouse lasts thirty days for four thousand people मतलब बगर चार हजार लोग है तो जो उनका go down है उसमें इतना grains है कि वो 30 दिन तक या 30 देज तक उनको खिला सकते है how many days will it last for six thousand people तो यह चार हजार लोग के लिए data दिया है फिर पूछा है six thousand people के लिए कितना दिन चलेगा ठीक है simple question है solve करते हैं तो पूछा है how many days तो हम लिखेंगे let the stock of grain last for x ले ले थे x days for six thousand people ठीक है अब table में information दाल दो क्या आएगा इसमें हम लिखेंगे है number of days इसमें लिखते है number of people first case में देखो number of days दिया है 30 number of people दिया है 4000 तो आजाएगा 30 और यहां आजाएगा 4000 next case में क्या दिया है how many days will it last for six thousand people तो हमने लिए x days six thousand people तो लिख दो x days six thousand people अब मुझे बताओं पहले जो stock था वो तो fix है stock तो नहीं बढ़ रहा तो पहले जो stock था वो 4000 लोग के लिए था तो 30 दिन तक वो लोग खाना खा सकते हैं अगर लोग बढ़ जाएंगे लोग बढ़ेंगे तो खाना जादा खाएंगे न तो पहले 30 days तक खाना चल रहा था अब जादा चलेगा की कम चलेगा ओविसली कम चलेगा तो अगर कम चल रहा है मतलब क्या हो रहा है number of people बढ़ रहे हैं तो number of days कम हो रहे हैं इसका मतलब कौन सा proportion है inverse proportion तो हम क्या लिखेंगे एक question समझने के लिए यह देखो आपके पास suppose एक dairy milk है ठीक है उसमें चार pieces है अगर आपको सिफो दो लोगों के साथ share करनी है तो आपको अगर एक piece एक दिन का मिलता है तो कितने दिन चलेगी दो दिन चलेगी न लेकिन अगर मैं बोलता हूँ total चा यह number of people बढ़ गए same है यह case ठीक है हम लिखेंगे the number of days and number of people are in inverse proportion ओके और अगर वो inverse proportion में है तो हमको क्या पता है हमको पता है कि यह जो product है वो constant आएगा तो मैं लिख सकता हूँ 30 into 4000 is equal to x into 6000 अब मुझे x की value निकालनी है तो यह 6000 को यहाँ पर नीचे भेज़ दो तो क्या आ जाएगा therefore 30 into 4000 upon 6000 is equal to x तो काफी simple है देखो 6000 का यह वाला 0 4000 के साथ कट होगा यह वाला 0 उसके 0 के साथ यह वाला 0 उपर वाले के साथ अब 6 और 30 एक ही टेबल में जाते हैं तो मैं बोल सकता हूँ 6 1,000 6 5,000 अब उपर क्या बचा 5 into 4 which is nothing but 20 तो मैं बोल सकता हूँ therefore 20 is equal to x ठीक है अब यह x का value 20 आ गया वही तो चाहिए था तो हम क्या बोल सकते हैं the stock of grain will last for 20 days for 6,000 people तो लिख दो final answer क्या आएगा the stock of grain विल लास फॉर 20 days for 6,000 people हो गया आया समझ में बहुत ही simple question था सिर्फ calculation थोड़ा बड़ा लग रहा था लेकिन था नहीं बड़ा अब pause करके देख सकते हो या screenshot ले सकते हो ओके तो बच्चों यहां पे हमारा direct proportion and inverse proportion का practice set 38 खतम होता है इसमें हमने question 1, 3rd और 4th solve किया ठीक है question number 2 हमने इसके पहले वाले वीडियो में solve किया था तो आपने अगर वो नहीं देखा है तो जरूर से देख लेना और आपको अगर यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे like और share जरूर करें आपको कोई भी doubt हो तो आप हमें comment section में पूछ सकते हैं तक यह वर वाचिंग इस वीडियो